Hello everyone, I hope you are doing well. मेरा नाम साद है और मैं आपको ये कोर्स Substance Painter का uh, एक रिकॉर्ड किया है। ये उन लोगों के लिए है जिन जिन्होंने कभी Substance Painter ऑन भी नहीं किया, सही है। तो बेसिकली बनाने का मकसद uh, ये था कि जब जो भी मैंने कोर्सेज वगैरह इंटरनेट पे देखे हैं उसमें जनरली क्या होता है, वो बहुत ट्रेडिशनल तरीके से पढ़ाते हैं, बिल्कुल मतलब टूल बाय टूल। फिर उसमें मसला क्या होता है, जब आप वो कोर्स करके इंडस्ट्री में आते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें फेस करनी पड़ती हैं, वहाँ का प्रोसीजर, मेंटेन मेंटेनेंस कैसे करनी है फ़ाइलों की और किस तरीके से वर्क करते हैं, चीज़ें क्या होती हैं। तो मैंने इस चीज़ में ट्राई किया है, इसको कोशिश की उसको और ज़्यादा सिंप्लीफाई करके जितना छोटा हो सके उतना छोटा करके आपको बताऊं, ताकि आपको जब आप इंडस्ट्री में काम करने आएँ या फिर आप फ्रीलांसिंग करें या अपना खुद का काम करें या फ्यूचर में, तो आपको इतनी ज़्यादा परेशानी का सामना ना करना पड़े, सही है। तो बेसिकली टेक्सचर Substance Painter क्या है ये आप इस मेरी स्क्रीन पे इसका देख सकते हैं। ये जैसा कि कोर्स मेरा उर्दू में है, आप उर्दू हिंदी बेसिकली सेम है, तो साउथ ईस्ट एशिया के अंदर जो चीज़ें चलती हैं लोगों के उस पर। Substance Painter क्या है? Substance Painter basically is nothing, it's like ये समझ लें कि फ़ोटोशॉप है थ्री डी ऑब्जेक्ट के लिए। जैसे फ़ोटोशॉप पे आप काम करते हैं वो आ, क्या बोलते हैं टू डी होता है, ये थ्री डी है। तो इसमें आपको देख लें, मैंने इंग्लिश में मेंशन भी किया हुआ है, Substance Painter as a Photoshop for 3D model. You can paint your model by hand or combine them with the procedural tools of Edge or where. Just like exactly Photoshop but 3D के लिए, ठीक है। तो इसके अंदर हमें मैंने इस कोर्स को इतना ज़्यादा कंप्रेस किया है कि आपको जब पूरा प्रोसीजर अगले दो ढाई घंटे के अंदर आपको सब पता चल जाए कि फिर आप इस ये चीज़ें फॉलो करते हुए जो आप साइड में आर्टवर्क देख रहे हैं, ये रोबोट पे टेक्सचर हुआ हुआ है, ये टेक्सचर बनाने के काबिल हो जाएंगे। तो इट्स अप टू यू. बाकी परफेक्शन तो जाहिर सी बात है, आप फ्यूचर में और ज़्यादा और करते रहेंगे, काम करते रहेंगे फ्यूचर में, तो और ज़्यादा आप इस पर काम कर सकते हैं। नाउ राइट, सो ऑब्जेक्टिव इस कोर्स के सिंपल से हैं, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज आपको ट्रांसफ़र करनी है, इंडस्ट्री में किस तरीके से काम होता है, सबसे फर्स्ट तो यही है। और सेकंड ये है कि आप डायरेक्ट काम करने के राइट अवे आप काम करने जैसी पोजीशन में आ जाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि आपने अभी सीखा है, आप चला रहे हैं, आप बात कर रहे हैं और और फिर आप सीखेंगे, उसके बाद आपका कुछ काम होगा, ठीक। और सबसे ज़्यादा मैंने कोशिश की है कि बहुत ज़्यादा इजी और टू दी पॉइंट, मेन चीज़ है टू दी पॉइंट मैं आपको समझा सकूँ, तो मैंने वो कोशिश इसमें की है, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट मैंने बात करने की कोशिश की है ताकि आप लोगों को इसमें प्रॉब्लम ना हो। Okay, so what skill and ability will possess upon completing this course, right? तो आप इसमें क्या कर सकते हैं इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद? ये तो नहीं है ना मैं आपको बोलूँ भाई ये रोबोट आपने बनाया तो आप एग्जैक्टली रोबोट ही बनाना है, राइट? तो इसके, इस कोर्स को देखने के बाद आप जब पढ़ेंगे और ऑब्वियसली प्रैक्टिस भी उसके साथ साथ चलती है, जब आप कोर्स को, जब कोर्स चल रहा होगा ड्यूरिंग द कोर्स ही आप उस पर प्रैक्टिस भी कर रहे होंगे, तो आप इस काबिल हो जाएंगे। ये चीज़ें जो आपके आर्ट वर्क में बराबर में आपको कार दिख रही है, मारियो कार्ट बेसिकली, ये आयरन मैन वर्जन का टाइप बनाने की कोशिश की थी। और उसके बाद आप ये देख सकते हैं मारियो कार्ट, इसका पूरा आप ये, ये लेवल तक आप जा सकते हैं। उसके बाद ये हमारे पास आर्मर ट्रक है, ये आप बना सकते हैं। तो ड्यूरिंग द कोर्स आप इस, इस करेक्टर पे काम करेंगे, जो आ, मैंने करेक्टर ये आपको रिसोर्सेज की फाइल में ही मिल जाएगा। ये मेरा पर्सनल है, तो अगर आप यूज़ करना चाहें प्लीज़ सिर्फ अपने पर्सनल प्रैक्टिस के लिए यूज़ करें, कहीं प्राइवेट दूसरी जगहों पे यूज़ ना करें, ठीक है। So after the completing this course आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप इस लेवल की चीज़ों पे काम कर सकें। अब इट्स अप टू यू, आगे आप फ्यूचर में कितना और ज़्यादा एक्सेल करते हैं, डिफरेंट चीज़ें बनाते हैं और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट होती है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। मैंने इसको, इस कोर्स को जितना पॉसिबल था उतना ज़्यादा टू दी पॉइंट बात की है, मैं ज़्यादा फालतू की यहाँ वहाँ की बात ही नहीं की। मतलब आप ये पढ़ें, ये पढ़ें, ये पढ़ें, ये पढ़ें और यहाँ पे आके आपको रेंडर लेना है इनमें, फिर आप ये काम कर सकते हैं, ठीक है। So without further ado, time ज़ाया करने की बजाय हम चलते हैं सीधा, ताकि अभी भी हम टाइम ज़ाया ना करें प्रेजेंटेशन में, तो सीधा चलते हैं पढ़ने। Start your study, happy learning, see you in the course, take care, good luck.